Hello my dear friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड, उनकी हिंदी मीनिंग और इंग्लिश सिनोनिम्स के साथ में। ये वर्ड्स इंपॉर्टेंट है आपके गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से। क्लास को एंड तक देखना, अच्छी लगे, समझ में आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना। विदाउट वेस्टिंग टाइम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। सो my dear friends, आज की क्लास का जो सबसे पहला वर्ड है वो है आपका ginormous. And ginormous is a combination of two words, giant plus enormous. यानी ginormous जो वर्ड है वो कॉम्बिनेशन है दो वर्ड का, जायंट और इनॉर्मस का। और दोनों जायंट और इनॉर्मस का मतलब होता है जो आकृति या जो भी चीज़ बहुत बड़ी या बहुत विशाल हो, जिसको हम ह्यूज कहते हैं, ठीक है। तो कभी भी जिनॉर्मस वर्ड आए, इसको आप जायंट, इनॉर्मस, ह्यूज, कोलोजल, इतने सारे वर्ड से एज अ सिनोनिम रिप्लेस कर सकते हो, जिसका मतलब क्या है, बहुत बड़ा होना या बहुत ज़्यादा विशाल होना, ठीक है। तो जिनॉर्मस जिसको आप जायंट कह सकते हैं, ह्यूज, कोलोजल, इनॉर्मस जिसको हम विशाल और बहुत बड़ा कहते हैं, जो बहुत बड़े साइज का हो, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ignominy. And ignominy word defamation, slander या सेंसर वर्ड को रिप्रेजेंट करता है, जिसको हम बोलते हैं किसी की बदनामी करना, कलंक लगाना जैसे बोलते हैं ना, तो इग्नी इग्नोमिनी कहलाता है, ठीक है। तो इग्नोमिनी कभी भी आए, इसको आप डिफेमेशन कह सकते हैं या तो स्लैंडर कह सकते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, बदनामी कहते हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है रिफर्बिश। अब रिफर्बिश का मतलब होता है रीस्टोर करना। जैसे होता है ना, किसी भी चीज़ को आप रेनोवेट कर रहे हैं, रीस्टोर कर रहे हैं या उसको रीन्यू कर रहे हैं, किसी भी चीज़ को नवीकरण करना या फिर उसको नए जैसा कर देना रिफर्बिश कहलाता है। तो रिफर्बिश कभी भी आए, इसको आप रिनोवेट कह सकते हैं, रीस्टोर कह सकते हैं, या तो आप रिफ्रेश करना भी कह सकते हैं। किसी भी चीज़ को नए जैसा करना या किसी भी चीज़ का नवीकरण करना जिसको हम बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है माइंडफुल। एंड एक होता है ना कि माइंडफुल होना, माइंडफुल होना यानी अटेंटिव होना, केयरफुल होना, यानी जैसे होता है ना ध्यानशील होना, माइंडफुल कहलाता है। अगर अपोजिट आता है तो आप केयरलेस कह सकते हैं, मतलब हीडलेस कह सकते हैं, यानी जो लापरवाह हो उसको कह सकते हैं। तो माइंडफुल होना, बहुत ज़्यादा अटेंटिव होना, केयरफुल होना या हीडफुल होना कहते हैं, ध्यान वाला बोलते हैं जिसको, ध्यानशील बोलते हैं। तो इसको आप अटेंटिव, केयरफुल, हीडफुल बोल सकते हो, जिसको हम ध्यानशील बोलते हैं। अगेन नेक्स्ट है रूथलेस। एंड रूथलेस वर्ड निर्दयी या क्रूर के लिए यूज करते हैं, जिसको हम क्रूल कहते हैं या पिटीलेस कहते हैं या मर्सीलेस कहते हैं। रूथलेस के जैसे सिनोनिम आप लिख सकते हो, ठीक है। अगर इसका अपोजिट आए तो जो कंपैशनेट हो या मर्सीफुल हो, ठीक है, यानी जो दयावान हो, एज अ एंटोनिम आप लिखेंगे। तो रूथलेस का मतलब क्या होता है, या तो आप पिटीलेस लिख लो या क्रूल लिख लो या मर्सीलेस लिख लो जिसको हम क्या कहते हैं, क्रूर कहते हैं, या जो भी निर्दयी हो उसको कहते हैं। देखो आगे के words. So my dear friends, जो नेक्स्ट वर्ड है वो है आपका रीइम्बर्स करना। रीइम्बर्स is repay, या किसी को भी जब हम बोलते हैं ना कि रिफंड करना, किसी को भी लौटा देना या उसको वापस करना, रीइम्बर्स करना कहलाता है, या किसी भी चीज़ का पैसा चुकाना, ठीक है, देना, ठीक है, रीइम्बर्स है, जिसको आप क्या कह सकते हो, रिफंड करना कहते हैं, रीपे करना कहते हैं, या तो आप रिटर्न करना भी कह सकते हो, किसी को भी देना या तो वापस लौटाना। पैसे वगैरह होता है ना कि किसी को आप रिटर्न कर रहे हो या फिर रिफंड कर रहे हो, उसको हम रीइम्बर्स कहते हैं। किसी भी चीज़ को का पैसा चुकाना रीइम्बर्स कहलाता है। नेक्स्ट है डिसलॉज। एंड डिसलॉज मतलब मतलब होता है किसी भी चीज़ को हटाना या मिटाना, जिसको रिमूव करना, रिपेल करना कह सकते हैं, डिसलॉज करना कहलाता है। तो आप इसको रिमूव भी कह सकते हैं, रिपेल भी कह सकते हैं, जिसको हम कहते हैं हटाना या किसी भी चीज़ को मिटाना। नेक्स्ट है स्पर्न। एंड स्पर्न मतलब जिसको हम बोलते हैं हेट करना, डिसलाइक या एवर्जन, जिसको हम नफरत या नापसंद या घृणा कहते हैं, वो क्या कहलाता है, S P U R N, spurn जिसको बोलते हैं, जिसको आप हेट, डिसलाइक या एवर्जन वर्ड से एज अ सिनोनिम रिप्लेस करेंगे, जिसका मतलब है घृणा या नफरत करना। सो नेक्स्ट जो वर्ड है वो है आपका हार्बर। एंड हार्बर मतलब रिफ्यूज या फिर सॉरी रिफ्यूज, रिफ्यूज या शेल्टर होता है। रिफ्यूज मतलब तो किसी को भी मना करना होता है और रिफ्यूज मतलब शेल्टर होता है। होमोनिम्स है, सुनने में एक जैसे हैं but spelling and meaning both are different है, ठीक है। तो रिफ्यूज या शेल्टर हार्बर के एज अ सिनोनिम आप लिखेंगे, जिसको हम आश्रय या शरण कहते हैं। तो हार्बर को हम रिफ्यूज कह सकते हैं या शेल्टर कह सकते हैं, जिसको हम आश्रय कहते हैं या तो शरण कहते हैं। इसी में ये जो वर्ड होता है ये होता है रिफ्यूज। रिफ्यूज मतलब किसी को भी मना करना, और ये है रिफ्यूज जिसका मतलब है शेल्टर, ठीक है। तो सुनने में एक जैसे हैं, थोड़ा सा बस जी और एस का अंतर होता है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका बैरन। एंड बैरन तो बहुत ही कॉमन वर्ड है एंड मोस्ट रिपीटेटिव वर्ड भी रहा है। बैरन मतलब अनप्रोडक्टिव, या जिसको हम बोलते हैं बंजर, जिसको बोलते हैं ना जहाँ पे कोई चीज़ की उपज ना हो, जो बेकार हो, बैरन हो, उसका मतलब क्या होता है, अनप्रोडक्टिव आप कह सकते हो, या जिसको फ्यूटाइल भी कहते हैं, ठीक है, जिसको हम कहते हैं बंजर, जहां पर कोई भी उपज ना हो। देखो आगे के words. So my dear friends, जो नेक्स्ट वर्ड है वो इंपॉर्टेंट है, जिसका मतलब क्या है, प्रोसिलिटाइज करना। प्रोसिलिटाइज का मतलब होता है कन्वर्ट करना या to persuade to change the religion, जिसको बोलते हैं किसी को भी धर्म परिवर्तन के लिए मनाना या फिर उसकी कोशिश करना, प्रोसिलिटाइज कहलाता है। तो कन्वर्ट करना, इसको आप कह सकते हैं बदलना या to persuade to change religion जिसको बोलते हैं, जिसको बोलते हैं धर्म परिवर्तन के लिए उकसाना, मनाना या किसी का भी धर्म परिवर्तन करना या किसी को भी बदलना जिसको बोलते हैं, प्रोसेलिटाइज कहलाता है। नेक्स्ट है altruistic. And altruistic word one word substitution का भी वर्ड है, जिसका मतलब है one who wishes the wellbeing of others first, या जिसको हम फिलैंथ्रोपिस्ट बोलते हैं, या आप सेल्फलेस बोल सकते हो या अनसेल्फिश भी बोल सकते हैं। तो एल्ट्रुइस्टिक वर्ड इंपॉर्टेंट वर्ड है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी आता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, फिलैंथ्रोपिस्ट, अनसेल्फिश, या आप पूरी स्टेटमेंट बोल दो one who wishes the wellbeing of others first, या बोल दो दूसरों का भला सोचने वाला। नेक्स्ट है सीक्वल। एंड सीक्वल जैसे आप मूवीज वगैरह देखते हैं उसमें आती है ना कि एक मूवी का दूसरा सीक्वल आ रहा है, तो सीक्वल मतलब नतीजा या परिणाम है, या उसके आफ्टर इफेक्ट जिसको बोल सकते हैं, या उसका कॉन्सिक्वेंस आ रहा है, या उसके बाद का क्या है अगला परिणाम वो आ रहा है। तो सीक्वल का मतलब होता है कॉन्सिक्वेंस या आफ्टर इफेक्ट जिसको बोलते हैं, जिसका मतलब है परिणाम। नेक्स्ट है डेफरेंस। एंड डेफरेंस मतलब रिस्पेक्ट होता है, या किसी को आदर देना होता है, ऑनर देना होता है, डेफरेंस कहलाता है। रिस्पेक्ट देना, ऑनर देना डेफरेंस है, जिसको हम सम्मान कहते हैं या किसी को भी आदर देना कहते हैं। नेक्स्ट है पोर्टेबल। एंड पोर्टेबल वो चीज़ें होती है जो ड्रिंकेबल हो, या जिसको फिट टू ड्रिंक बोलते हैं, जो चीज़ें, जो पानी या जो भी ऐसे लिक्विड जो पीने योग्य हो वो पोर्टेबल कहलाता है। तो potable means fit to drink, या जो चीज़ें ड्रिंकेबल हो, यानी जिसको हम पीने योग्य बोलते हैं। देखो आगे के words. So my dear friends, next word है एपेटाइट। एंड एपेटाइट मतलब लॉन्गिंग, विश या डिजायर है, जिसको हंगर कहते हैं। एपेटाइट मतलब इच्छा, अभिलाषा या जिसको भूख कहते हैं, एपेटाइट कहलाता है, ठीक है। तो जैसे कोई भी आपकी विश होती है ना, लॉन्गिंग होती है, आपकी डिजायर होती है कि हमें ये करना है, ये ये पाना है, तो आप एपेटाइट वर्ड भी एज अ सिनोनिम लिख सकते हैं। वैसे इसको हम हंगर कहते हैं या कोई विश भी कह सकते हैं, डिज़ायर भी कह सकते हैं, जिसको हम किसी भी चीज़ की ऐसे बोलते हैं ना भूख, चाह, या इसको इच्छा कहते हैं या अभिलाषा कहते हैं। नेक्स्ट है काउंटर एक्ट। जैसे आपने सुना होगा every action has equal and opposite reaction. जैसे होता है ना कि किसी भी चीज़ का, जैसे आप कोई भी काम करते हैं उसका उल्टा रिएक्शन जरूर आता है, तो काउंटर एक्ट मतलब किसी भी चीज़ की प्रतिक्रिया जिसको बोलते हैं, काउंटर एक्ट होता है, ठीक है। तो जिसका जिसको आप रिएक्शन बोल सकते हो, कोई भी ऐसा एक्शन बोल सकते हो जो किसी काम को करने के बाद मिलता है, काउंटर एक्ट कहलाता है। तो काउंटरेक्ट कभी भी आए प्रतिक्रिया तो होता ही है, इसके अलावा इसका मतलब एक होता है किसी भी चीज़ को न्यूट्रलाइज करना भी। तो काउंटरेक्ट को के दो मतलब है, एक तो प्रतिक्रिया है, दूसरा है किसी भी चीज़ को न्यूट्रलाइज करना, उसको कैंसिल कर देना, एबॉलिश करना भी हम कहते हैं। तो काउंटरेक्ट को आप हिंडर करना भी कह सकते हो, कैंसिल करना भी कह सकते हो, या काउंटर एक्शन भी बोलते हैं, दो मतलब है, एक प्रतिक्रिया है और एक किसी भी चीज़ को रोकना या तो उसको आप बाधा डालना भी कह सकते हो या उसको ख़त्म करना भी कह सकते हो। तो काउंटरेक्ट के दो मतलब है। नेक्स्ट है आपका डिसमल। एंड डिसमल होता है ग्लूमी या सैडनेस से, जिसको हम उदासी या फिर ऐसे बोलते हैं ना कि बहुत ही ज़्यादा रंगहीन जो चीज़ें हो, नीरस टाइप की हो, वो डिसमल कहलाती है। तो डिसमल को आप सैड भी कह सकते हो, ग्लूमी भी कह सकते हो, या तो आप मोरोज भी कह सकते हो, जिसको आप उदासी वाली चीज़ें बोल सकते हो या उदासी वाली, उदास बोल लो या दुखी टाइप का जो हो उसको बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका इनसाइन। एंड इनसाइन मतलब फ्लैग या बैनर, जिसको हम ध्वजा या पताका बोलते हैं, इनसाइन कहलाता है। जैसे होता है ना, कई आपने पॉलिटिकल पार्टीज के कोई बैनर्स देखे होंगे या फिर उनका एक अलग फ्लैग होता है, तो इनसाइन का मतलब ध्वजा या पताका है जिसको हम बोल सकते हैं। ठीक है, तो फ्लैग या बैनर जिसको बोलते हैं, जिसको पताका भी बोलते हैं या फिर ध्वजा भी बोलते हैं। नेक्स्ट है एजर्टिंग। एंड एजर्टिंग पॉजिटिव चीज़ के लिए हम यूज़ करते हैं, जो चीज़ें अफर्मेटिव हो या जो चीज़ें पॉजिटिव हो, जिसको सकारात्मक बोलते हैं, एजर्टिव है। ठीक है, तो कभी भी आए इसको आप पॉजिटिव बोल लो या तो अफर्मेटिव बोल लो, जिसको हम सकारात्मक बोलते हैं। सो my dear friends, ये क्लास यहाँ पे फिनिश हो रही है। अगर आपको अच्छी लगी हो, समझ में आई हो, तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलेंगे कल की क्लास में, तब तक के लिए thanks for watching.